गुरु की साची निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. रहबर तेरे चरणों में हर श्वास गुजर जाए, जिस श्वास तुझे भूलूं वो श्वास ठहर जाए। सतगुरु निरंकार दातार के चरणों में दासी सभी के लिए यही मांग मांगती है कि सच्चे पातशाह सभी को आप जी के चरणों में अंतिम श्वासों तक सेवा सिमरन सत्संग करने का ये सुअवसर मिलता रहे। साध संगत जी कहते हैं कि हमारे जीवन का लक्ष्य है इस ब्रह्म ज्ञान को पाना। हमने इस ब्रह्म ज्ञान को पाना है। हमने ये नहीं देखना कि दूसरा इंसान क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा। हमने अपनी मंजिल को पाना है। हमने अपना निशाना जो है, अपना जो टारगेट है, उसकी तरफ ध्यान देना है। इसी तरह एक story दासी आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है। आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहती हैं, एक आदमी स्वामी विवेकानंद जी के पास आकर बोला कि मैं बहुत दुखी हूँ, मैं मेहनत करता हूँ, लगन से काम करता हूँ, लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाता। उन दिनों स्वामी विवेकानंद जी के पास एक छोटा सा पालतू कुत्ता था। स्वामी जी ने उस व्यक्ति से कहा, उस आदमी से कहा, तुम कुछ दूर मेरे कुत्ते को सैर करा कर लाओ, फिर मैं तुम्हारे प्रश्न का जवाब दूंगा। वह आदमी कुत्ते को लेकर चला गया। काफी देर बाद वह आदमी वापस जब स्वामी जी के पास लौटा तो उसका चेहरा चमक रहा था, जबकि कुत्ता पूरी तरह हाँफ रहा था और थका हुआ लग रहा था। स्वामी जी ने उस आदमी से कहा कि कुत्ता इतना ज्यादा कैसे थक गया है, जबकि तुम तो तरोताजा दिख रहे हो। वह आदमी बोला, मैं तो सीधे रास्ते चल रहा था, लेकिन ये कुत्ता गली के सारे कुत्तों के पीछे भाग रहा था और लड़कर फिर वापस मेरे पास आ जाता था। हम दोनों ने रास्ता तो बराबर तय किया है, लेकिन फिर भी कुत्ते ने मेरे से ज्यादा दौड़ लगाई है, इसलिए यह थक गया है। स्वामी जी मुस्कुराकर बोले, यही तुम्हारे प्रश्न का उत्तर है। तुम्हारी मंजिल तुम्हारे आसपास ही है, लेकिन तुम अपनी मंजिल को पाने के बजाय दूसरे लोगों के पीछे भागते रहते हो और अपनी मंजिल से दूर हो जाते हो। इसलिए हमें अपना लक्ष्य खुद निर्धारित करना है। यह सुनकर वह आदमी खुश होकर स्वामी विवेकानंद जी के पास से अपने प्रश्न का उत्तर पाकर अपने घर वापस लौट गया। उसे समझ आ गई कि हमने जो हमारे जीवन का लक्ष्य है उसको प्राप्त करना है। हमने लोगों के पीछे नहीं भागना, लोगों को नहीं देखना कि कौन क्या कर रहा है। इस तरह देखते हुए हमने अपना समय बर्बाद नहीं करना है। हमने अपने लक्ष्य को प्राप्त करके उस लक्ष्य पर चलते हुए हमने अंतिम श्वासों तक अपनी मंजिल को प्राप्त करते हुए मुक्ति पानी है। साध संगत जी, जैसा आप सभी को पता है कि हमारा सत्तरवां एनुअल वार्षिक निरंकारी संत समागम बहुत ही नज़दीक आ गया है। sant nirankari mission में वार्षिक संत समागम का बहुत महत्व प्राप्त है। ये वार्षिक संत समागम पहले पहल आदरणीय महात्मा सज्जन सिंह जी की याद में शुरू, याद से शुरू हुए। आदरणीय महात्मा सज्जन सिंह जी युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज के सुपुत्र थे। वे बहुत सूझवान और उत्साही नौजवान भगत थे। संत निरंकारी प्रकाशन की शुरुआत उन्होंने ही पत्रिका सतगुरु दी लोड़ छपवा कर की थी। सन 1948 में जब वे छोटी सी आयु में ब्रह्मलीन हुए तो उनके जीवन से प्रेरणा लेने के लिए दिल्ली में श्रद्धांजलि सत्संग का आयोजन किया गया। इस सत्संग में देश भर से अनेकों महापुरुष पहुंचे, जिस कारण इसने विशाल रूप धारण कर लिया। बाद में इसे हर साल आयोजित किया जाने लगा। यहाँ यहीं से वार्षिक संत समागमों के आयोजन की शुरुआत हुई। ये संत समागम जहां भगत जनों को भक्ति मार्ग पर मजबूत करने के साधन सिद्ध हुए, वहीं अनेकों नए लोगों तक मिशन का संदेश पहुंचाने के माध्यम भी बने। सन 1948 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक कुल पंद्रह संत समागम युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज की छत्र छाया में मनाए गए। सोलहवां निरंकारी संत समागम युग प्रवर्तक बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज की छत्र छाया में मनाया गया। इस अवधि में इन समागमों में शामिल होने वाले श्रद्धालुओं की संख्या लगातार बढ़ते हुए लाखों में पहुंच गई। संत समागम के लिए बड़े बड़े मैदानों की खोज होने लगी। सन 1980 का तैंतीसवां वार्षिक निरंकारी संत समागम सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की छत्र छाया में होने वाला पहला संत समागम था, जो कि राजघाट, शांतिवन व विजय घाट के सामने वाले विशाल मैदानों में संपन्न हुआ।
sant nirankari mission सफलतापूर्वक लगातार ये संत समागम आयोजित करता आ रहा है। दुनिया भर के प्रेमियों में निरंकारी संत समागम का विशेष महत्व है। पूरे संसार के देशों व स्थानों से लाखों श्रद्धालु बड़ी श्रद्धा और धूमधाम से संत समागम में भाग लेने के लिए पहुंचते हैं। पूरे साल ही महापुरुष बहुत बेताबी से संत समागम का इंतजार करते हैं। संत समागम में सेवा दल सत्संग, सेवा दल रैली, कवि दरबार और प्रदर्शनी आदि द्वारा मिशन का संदेश प्रसारित किया जाता है। संत समागम में पहुंचने वाले श्रद्धालुओं के रहने, लंगर, कैंटीन, टॉयलेट्स व बाथरूम्स, सत्संग पंडाल आदि की सुंदर व्यवस्था को देखकर आए हुए सज्जन हैरानी से भर उठते हैं। दिल्ली के सत्संग में सतगुरु के प्रवचन सुनकर श्रद्धालु स्वयं को बहुत आनंदित महसूस करते हैं। संत समागम में देश दूर देशों के भक्तों के दर्शन भी होते हैं। वह कहते हैं कि हर वह व्यक्ति जो शांति व प्रेम का, प्रेम व आनंद का चाहवान है, जिसे शांति, प्रेम और आनंद चाहिए, उसके लिए यह संत समागम सुखी व आशा का प्रतीक है। हर मानव इस संत समागम में शामिल होकर धरती पर स्वर्ग के साकार रूप ले लेते हुए देख सकता है। निश्चित रूप से यह संत समागम जनमानस में आध्यात्मिक, सामाजिक क्रांति की प्रेरणा भर देता है। आओ हम भी सत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम की तैयारियों में लग जाएं। सतगुरु जैसे ही हमें सत्संग सेवा के मौके देते रहेंगे, हमने उसी तरह आदेश को मानते चले जाना है। जैसा गुरु आदेश दे वो काम हम करें, संतों हमें ये वर दो कि गुणगान हम करें। बस यही आशीर्वाद मांगते हैं कि सच्चे बादशाह सभी को ये निरंकारी संत समागम में जाने का मौका भी मिले, सत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम में जाने का मौका भी मिले और जो जो भी सेवा के आदेश आए उसको भी सभी उसी तरह हूँ बहू करते चले जाए। दातार सबको तन मन धन की शक्ति दे और सभी इसी तरह तन मन धन की शक्ति से सतगुरु का आशीर्वाद लेते हुए सेवा सिमरन सत्संग में जुट जाएं और अपने सत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम की तैयारियां करें। हमने वहाँ जाना भी है और सतगुरु के आशीर्वाद भी पाने हैं। सब खुशियाँ मनाओ संतों, ये समा सुहाना है, बढ़ चढ़कर सेवा कर लो, संत समागम आना है। तन मन धन की सेवा का भरपूर मौका है, ना समय गंवाओ, कर लो जो जो भी सोचा है, अगर अभी न कुछ कर पाए फिर तो पछताना है। दुनिया के कोने कोने से यहाँ संत आएंगे, दर्शन उनके करके हम जीवन महकाएंगे। भक्ति से भरा हो जीवन सबने वर पाना है। मस्ती में जीवन बीते करते अरदास है, सब तूने ही तो दिया है जो मेरे पास है। सब तेरे हुक्म से होना तूने ही कराना है, उसे कोई कमी ना होगी जो तेरे दीवाने हैं। दाता ने सुख देने को ये रचे बहाने हैं, विजय सतगुरु चरणों से सबने सुख पाना है। सब खुशियां मनाओ संतों ये समा सुहाना है, बढ़ चढ़कर सेवा कर लो संत समागम आना है। सतगुरु के चरणों में यही आशीर्वाद मांगते हैं। हे सच्चे पातशाह दातार तेरे दर से बस यही दुआ मांगे, घर घर में खुशी बरसे, हम सब का भला मांगे। सब दे घर तो दुख भुख नसे, तेरी रहमत घर घर वसे, कर दे मेहर दातिया। जोड़ा हाथ करा अरजोई, तेरे दर ते थोड़ न कोई, कर दे मेहर दातिया। सतगुरु के चरणों में सबके भले की कामना करते हुए दासी सिमरन भी करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में भी साथ देना है। जी तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। साध संगत जी बड़े प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.